मैं चंपई सोरेन ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
67 वर्षीय नेता जिन्हें आप अभी अपनी screens पर देख रहे हैं, वो झारखंड के नए मुख्यमंत्री हैं। घोटाले मामलों में फंसे हेमंत सोरेन को झारखंड के CM पद से इस्तीफा देना पड़ा और अब उनकी जगह ली है फकीराना अंदाज वाले नेता चंपई सोरेन ने। अंदाज भले ही फकीराना हो, लेकिन जाने वो Jharkhand Tiger के नाम से हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा के 67 वर्षीय नेता पार्टी प्रमुख शिबू सोरेन और उनके बेटे हेमंत सोरेन दोनों के ही विश्वसनीय माने जाते हैं। हाय, मेरा नाम है सृष्टि गोयल और आप देख रहे हैं ABPLIVE का खास शो व्यक्तित्व, जहां आज बात होगी 7 बार के एमएलए और अब झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन की। चंपई सोरेन सरायकेला खरसावां जिले के गमरहिया प्रखंड के जिलिंगोड़ा गांव के रहने वाले हैं। उनके पिता सेमल सोरेन किसान थे। साल 2020 में 101 साल की उम्र में उनका निधन हो गया था। चंपई सोरेन उनके माता पिता की 6 संतानों में तीसरे नंबर की संतान है। उनकी मां माधो सोरेन गृहिणी थी। 11 नवंबर 1956 को जन्मे चंपई सोरेन ने 10वीं क्लास तक सरकारी स्कूल से पढ़ाई लिखाई की। चंपई सोरेन का विवाह काफी कम उम्र में मानको सोरेन से हुआ। शादी के बाद चंपई के 4 बेटे और 3 बेटियां हुई। चंपई सोरेन को फकीराना अंदाज का नेता उनके रहन सहन और उनके ऊपर कर्ज की वजह से कहा जाता है। चंपई सोरेन के पास कुल 2 करोड़ की संपत्ति और 3 गाड़ियां तो उनके नाम पर रजिस्टर्ड हैं, लेकिन 76 लाख के कर्ज में डूबे वो रेयर CM है। लेकिन Jharkhand Tiger बंदूकों के भी शौकीन हैं। उनके पास करीब 2.5 लाख रुपए के 3 हथियार हैं। 1 लाख रुपए की एक पिस्टल, 95,000 रुपए की एक राइफल और 45,000 रुपए की एक डबल बैरल बंदूक है। ये तो बात हुई उनके निजी जीवन की। चलिए अब बात करते हैं उनके राजनीतिक सफर की। उनकी पढ़ाई लिखाई के दौरान ही बिहार से अलग झारखंड राज्य की मांग उठने लगी थी। शिबू सोरेन के साथ ही चंपई भी झारखंड के आंदोलन में उतर गए। जल्द ही Jharkhand Tiger के नाम से मशहूर भी हो गए। इसके बाद चंपई सोरेन ने अपनी सरायकेला सीट से उपचुनाव में निर्दलीय विधायक बनकर अपनी राजनीतिक करियर का आगाज कर दिया। साल 1991 में सरायकेला सीट के लिए हुए उपचुनाव में उन्होंने पहली बार जीत हासिल की और तत्कालीन बिहार विधानसभा के सदस्य बन गए। तब वो उपचुनाव वहां के तत्कालीन विधायक कृष्ण मौर्य के इस्तीफे के कारण हुआ था। इसके बाद वो 1995 में फिर चुनाव जीते, लेकिन साल 2000 का चुनाव हार गए थे। साल 2005 में हुए विधानसभा चुनाव में उन्होंने फिर से जीत हासिल की और उसके बाद वो कोई भी चुनाव नहीं हारे। वो यहाँ से 7 बार के विधायक रहे हैं।
जेएमएम ने सरकार बनाने के लिए भाजपा का हाथ भी थामा था। बीजेपी नेता अर्जुन मुंडा की 2 साल 129 दिन की सरकार में जेएमएम नेता चंपई सोरेन को कैबिनेट मंत्री बनाया गया था और अहम मंत्रालय दिए गए थे। चंपई 11 सितंबर 2010 से लेकर 18 जनवरी 2013 तक मंत्री रहे, लेकिन फिर अर्जुन मुंडा की सरकार से हेमंत सोरेन ने हाथ पीछे खींच लिया। इसके बाद राष्ट्रपति शासन लग गया और फिर हेमंत सोरेन की अगुवाई में बनी jharkhand mukti morcha की सरकार में चंपई सोरेन को खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति परिवहन मंत्री बनाया गया। वहीं दूसरी बार 2019 में फिर से हेमंत सोरेन के मुख्यमंत्री बनने पर चंपई सोरेन को परिवहन, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री पद दिया गया। चंपई जेएमएम के उपाध्यक्ष भी रहे। अब उन्हें विधायक दल का नेता चुना गया है और उनके राजनीतिक कद का अंदाजा तो इसी बात से हो जाता है कि अब वो हेमंत सोरेन की जगह झारखंड के नए मुख्यमंत्री हैं। खैर, इस पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिए। शो आपको कैसा लगता है कमेंट सेक्शन में बताइए। देखते रहिए ABPLIVE।